दोस्तों यहाँ पे देख सकते हैं zerodha coins में एसआईपी करते हैं तो आपको क्या-क्या सावधानियाँ रखनी चाहिए, क्या-क्या प्रोसेस फॉलो करना चाहिए। यहाँ पे मैंने इन्वेस्टमेंट चालू किया है, जो मेरा प्रॉफिट और लॉस देख सकते हैं, ठीक है। ये मैंने zerodha coins पे बिल्कुल जीरो लेवल से स्टार्ट किया है। तो यहाँ पे हम इन्वेस्टमेंट पे आएंगे तो यहाँ पे देख सकते हैं इन्वेस्टमेंट वाले पे जो हमने फंड लिया है वो सारा फंड यहाँ पे दिख जाता है, ठीक है। ये जो मेरा लॉस और प्रॉफिट दिख रहा है ये मैंने आपको दिखा दिया, ठीक है। हम क्या करते हैं एसआईपी वाले ऑप्शन पे जाते हैं। यहाँ पे देख सकते हैं एसआईपी वाले ऑप्शन पे यहाँ पे तीन फंड हमें एक्टिव किया है, यानी तीन फंड में एसआईपी किया है और महीने का चौबीस रुपये लगेगा। ये मेरा फंड एक्टिव है, ये सारे फंड एक्टिव है। ये वीकली एसआईपी है, यानी हर हफ्ते कटता रहेगा अकाउंट से। जो हमारा इंस्टॉलमेंट था बारह तारीख के डेट में था, ठीक है, तो हमने मैंडेट नहीं किया था, ठीक है, इसीलिए ये मैनुअली करना पड़ रहा है, ठीक है। तो हम मैनुअली करके पेमेंट कर लेते हैं, यानी हमने मैंडेट कर दिया था लेकिन एसआईपी से लिंक नहीं था, हमने लिंक करना भूल गया था, इसीलिए यहाँ पे मैनुअली करना पड़ रहा है। तो हम मैनुअली पेमेंट करके एक बार देख लेते हैं मैनुअली पेमेंट होता है कि नहीं होता है। तो हम निपॉन इंडिया पे क्लिक करते हैं, उसके बाद यहाँ पे क्या करते हैं, यहाँ पे सारे ऑप्शन आ जाते हैं, सारे फंड आ जाते हैं। यहाँ पे बल्क पे आ रहा है, ठीक है, यानी बल्क पे में एक ही बार में सारा पेमेंट हो जाएगा। जितने भी फंड हमने लिया है एक्टिव है, सारे फंड एक ही बार में पे हो जाएगा, अलग-अलग पे नहीं करना पड़ेगा। तो हम यहाँ पे क्लिक करेंगे तो यहाँ पे चार फंड आ गए, एक फंड फालतू आ गया, ये हमने गलती से ऑर्डर कर दिया था लेकिन पेमेंट नहीं किया था, इसीलिए ये पेंडिंग में पड़ा हुआ है। तो हम क्या करेंगे, यहाँ से निपॉन इंडिया का हटा देंगे, यहाँ पे चेक बॉक्स से निशान हटा देंगे। उसके बाद ये तीन फंड आ जाते हैं, उसके बाद हम पे करते हैं, ठीक है। पे वाले पे क्लिक करेंगे, यहाँ पे प्रोसेसिंग में लगाएंगे, जिस तरह से हमें पेमेंट करना है उस तरह से हमें करना है, ठीक है। तो हम यूपीआई ले लेते हैं, उसके बाद प्रोसेसिंग में लगाते हैं। तो यहाँ पे देख लेते हैं क्या ऑप्शन आ रहा है, ठीक है, क्योंकि ये मैं जीरो लेवल से शुरू किया हूँ। देखिए यहाँ पे क्या हो रहा है, टाइम आउट रीट्राई, यानी टाइम आउट बता रहा है, लग रहा नहीं होगा। एक बार और ट्राई करके देख लेते हैं, होता है तो ठीक है, नहीं तो इस एसआईपी को मिस कर देंगे, ठीक है। अगला वाला एसआईपी होगा उससे हम चालू करेंगे, यानी एसआईपी से हम मैंडेट कर देंगे ताकि ऑटोमेटिक खाते से कटता रहेगा। देखिए यहाँ भी टाइम आउट रीट्राई दिखाई दे रहा है, तो हम क्या करेंगे, इसको रहने देंगे, ठीक है। दोस्तों अब हम क्या करेंगे, अब हम एसआईपी को मैंडेट कर देते हैं ताकि हमें ये दिक्कत ना आए, ऑटोमेटिक खाते से कटता रहेगा। तो हम क्या करेंगे, एक एक फंड पे क्लिक करके वहाँ पे एसआईपी से लिंक कर देंगे ताकि ऑटोमेटिक कटता रहेगा। यहाँ पे मैंडेट लिखा हुआ है, तो हमें क्या करना है, जिस एसआईपी को हमें मैंडेट करना है उस एसआईपी पे हमें क्लिक करना है। यहाँ पे H D F C small के फंड पे हम क्लिक करेंगे, क्लिक करने के साथ इस तरह से इंटरफेस आ जाता है। तो यहाँ पे नीचे देख सकते हैं, यहाँ पे मॉडिफाई लिखा हुआ है, यहाँ पे मॉडिफाई वाले पे क्लिक करना है। मॉडिफाई वाले पे क्लिक करेंगे तो कुछ इस तरह से इंटरफेस नज़र आ जाएगा। यहाँ पे लिखा हुआ है मैंडेट नोन, यानी मैंडेट नहीं है, तो हम मैंडेट कर देते हैं। यहाँ पे हम क्लिक करेंगे तो जो हमने अकाउंट लिंक किया है, मैंडेट किया है, वो यहाँ पे शो हो जाएगा। उसके बाद मॉडिफाई एसआईपी पे क्लिक करके हम मॉडिफाई कर लेंगे। तो यहाँ पर नीचे देख सकते हैं एसआईपी हो गया है, ठीक है। इस तरह से इंटरफेस आ जाता है मॉडिफाई का। तो अब हम क्या करेंगे, सेकंड वाले म्यूचुअल फंड का मैंडेट लिंक करेंगे, ठीक है, एसआईपी से। तो यहाँ पे सेम प्रोसेस करेंगे, मॉडिफाई पे करेंगे, यहाँ पे मैंडेट पे आएंगे, यहाँ पे क्लिक करेंगे। क्लिक करने के बाद हमारे अकाउंट नंबर यहाँ पे आ जाएगा। उसके बाद फिर क्या करेंगे, यहाँ पे मॉडिफाई एसआईपी पे क्लिक कर देंगे, ठीक है। तो मॉडिफाई पे क्लिक करने के बाद हमें क्या करना है, मॉडिफाई कर देना है। तो ठीक है, तो यहाँ पे दोबारा हम क्लिक करते हैं मॉडिफाई पे, देखिए यहाँ भी मॉडिफाई हो गया है, ठीक है। तो हमने दो फंड को मॉडिफाई कर दिया है। क्या किया हमने, दोनों को लिंक कर दिया एसआईपी से, ठीक है। तो अब हम कोटक बैंक को भी देख लेते हैं, Kotak small cap same process अपनाएंगे। यहाँ पे देखिए, यहाँ पे सर्चिंग कर रहा है, यहाँ पे नेटवर्क एरर बता रहा है, यानी कुछ प्रॉब्लम आ गई, इसीलिए यहाँ पे मैंडेट नहीं हो रहा है एसआईपी से। तो हम एक बार और ट्राई करेंगे, हो जाएगा तो ठीक है, नहीं तो कुछ समय के बाद हम ट्राई करेंगे, समझ गए। ये एसआईपी से लिंक हो जाएगा। तो हम दोबारा ट्राई करते हैं, दोबारा देखते हैं होता है कि नहीं होता है, ठीक है। तो यहाँ पे दोबारा हम देखते हैं सर्चिंग में लगा हुआ है, उसके बाद देखते हैं क्या ऑप्शन आता है, ठीक है। देखिए दोबारा यही टाइम आउट रिट्राई दिखाई दे रहा है। तो हम क्या करेंगे दोस्तों, अगले बार हम कोशिश करेंगे, यानी कुछ समय के बाद कोशिश करेंगे एसआईपी से लिंक करने के लिए, क्योंकि अभी नेटवर्क इशू आ रहा है, ठीक है। कई बार ट्राई कर रहे हैं, नहीं हो रहा है, नहीं हो रहा है तो क्या करें, अगले कुछ समय के बाद हम फिर ट्राई करेंगे। तो ये प्रोसेस हमें पूरा करना पड़ेगा, जब जाके खाते से जो एसआईपी कटेगा, जो हमारा इंस्टॉलमेंट होता है, डेट होता है, उस डेट को कटता रहेगा ऑटोमेटिक, ठीक है। तो ये हमने जो गलती किया है उस गलती को आपको दोहराना नहीं है, नहीं तो एक एसआईपी मिस हो जाएगा, ठीक है। अगर मिस नहीं करना चाहते हैं तो इस तरह से आपको प्रोसेस अपनाना पड़ेगा। एसआईपी के डेट से पहले ये सारा प्रोसेस आपको पूरा करना पड़ेगा, ठीक है। तो दोस्तों अगर आपके मन में कोई क्वेश्चन होगा तो कमेंट जरूर कीजिए, अगर और किसी टॉपिक पर वीडियो चाहते हैं तो कमेंट जरूर कीजिए, ठीक है। तो दोस्तों उम्मीद करता हूँ वीडियो अच्छी लगी हो, अच्छी लगी हो तो लाइक शेयर और सब्सक्राइब जरूर करना। मिलते हैं अगले वीडियो में। जय हिंद दोस्तों।